हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार एंड welcome to समाधान। साथियों, आप सबको पता है कि जो नोबेल का पुरस्कार होता है उसका हर साल अनाउंसमेंट किया जाता है। और ये साथियों जो पुरस्कार होता है आपका मेडिसिन के क्षेत्र में दिया जाता है और फिजिक्स के क्षेत्र में हो गया, केमिस्ट्री और शांति का हो गया और लिटरेचर, इन सभी क्षेत्रों में ये जो नोबेल पुरस्कार होता है इसका हर साल घोषणा किया जाता है और हर साल किसी न किसी को दिया जाता है। तो इस बार भी 2022 का जो पुरस्कार है इसका अनाउंसमेंट और शुरू हो चुका है साथियों। तो यहाँ पे हम लोग देखेंगे कि अभी आज के डेट में कौन सा नोबेल पुरस्कार का अनाउंसमेंट किया गया है और अगले जो नोबेल पुरस्कार होंगे, चाहे वो इकोनॉमिक्स के क्षेत्र से हो और फिजिक्स के क्षेत्र से हो, इनका कब अनाउंसमेंट किया जाएगा। साथ ही साथियों यहाँ पे ये हम लोग देखेंगे कि आखिर नोबेल पुरस्कार का इतिहास क्या है, आखिर ये क्यों दिया जाता है और अब तक कितने भारतीयों का ये पुरस्कार मिल चुका है, जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो साथियों सबसे पहले यहाँ पे हम लोग बात करें तो आज के डेट में यहाँ पे ये देख सकते हैं कि नोबेल पुरस्कारों का ऐलान शुरू, मेडिसिन प्राइज 2022 स्वीडन के स्वांते पाबो को मिला गया यहाँ पे। यानी कि जो मेडिसिन का है, मेडिकल के क्षेत्र में जो नोबेल का पुरस्कार है उसका आज अनाउंसमेंट हो चुका है। और ये पुरस्कार जो है इनका नाम जो अनाउंस किया गया है वो है यहाँ पे स्वांते पाबो, जो कि स्वीडन के रहने वाले हैं। और मेडिकल के क्षेत्र में इनका आप लोग नाम याद रखेंगे कि 2022 का जो मेडिकल क्षेत्र का मेडिकल का नोबेल पुरस्कार है मेडिसिन के क्षेत्र में, वो स्वांते पाबो का मिला है, जो कि स्वीडन के रहने वाले हैं। 7 अक्टूबर को शांति पुरस्कार का ऐलान हुआ। और जो नोबेल का शांति पुरस्कार होता है साथियों, इसका जो अनाउंसमेंट है आपको यहाँ पे 7 अक्टूबर को किया जाएगा। हालांकि यहाँ पे हम लोग सब पुरस्कार का देखेंगे कब किस तारीख को अनाउंसमेंट किया जाएगा, लेकिन ये जो पहला नाम है आप लोग याद रखें कि मेडिकल क्षेत्र में आज अनाउंसमेंट कर दिया गया है और जो कि स्वांते पाबो को यहाँ पे दिया जाएगा। आगे यहाँ पे साथियों में एक नज़र यहाँ पे हम लोग डालें जो नोबेल पुरस्कार होता है, तो यहाँ पे नोबेल प्राइज़ एक नज़र में देख लेते हैं। जो इसका स्थापना हुआ पुरस्कार का साथियों अठारह सौ पंचानवे में हुआ किया गया था इसका नोबेल प्राइज़ का। और पहली बार ये पुरस्कार कब दिया गया था आप लोग याद रखें कि 1901 ईस्वी में पहली बार यह पुरस्कार दिया गया था। और इकोनॉमिक्स में पूछ दे आपसे कि इकोनॉमिक्स का जो नोबेल पुरस्कार ये कब से प्रदान किया जाता है, चूँकि शुरू तो उन्नीस सौ एक से पुरस्कार वितरण शुरू हो गया, लेकिन इकोनॉमिक्स की बात करें तो उन्नीस सौ अड़सठ से ये नोबेल का पुरस्कार इकोनॉमिक्स के क्षेत्र में दिया जाता है साथियों। और टोटल प्राइस की बात करें साथियों यहाँ पे तो 7.36 करोड़ रुपये यहाँ पे टोटल प्राइस होते हैं। आगे इसमें नेक्स्ट स्लाइड में हम लोग बढ़ें तो नेक्स्ट स्लाइड की तरफ बढ़ेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं जो मैंने यहाँ पे बताया कि जो स्वीडन की राजधानी स्टॉकहोम में नोबेल प्राइज वीक 2022 शुरू हो गया है। मेडिसिन की कैटेगरी का पुरस्कार स्वीडन के सावंते पाबो को दिया गया है। उन्हें यह प्राइज जीनोम और मानव विकास से संबंधित रिसर्च के लिए दिया गया है। तो ये याद रखेंगे आप लोग कि जो 2022 का मेडिसिन का नोबेल पुरस्कार है वो सावंते पाबो को दिया गया है। और ये प्राइज़ क्यों दिया गया है, तो जीनोम और मानव विकास से संबंधित रिसर्च के लिए दिया गया है। यहाँ से दो क्वेश्चंस बन सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं सामंतो पाबो हैं, इनको दिया गया है। नेक्स्ट स्लाइड में आप लोग बढ़ेंगे यहाँ पे तो देख सकते हैं। देखिए अब यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं साथियों की अलग अलग जो कैटेगरीज है यहाँ पे आ, उनका अनाउंसमेंट कब किया जाएगा। तो देखिए किस नोबेल कैटेगरी का ऐलान कब, तो मेडिसिन का यहाँ पे तीन अक्टूबर को आज कर दिया गया है। और फिजिक्स की बात करें साथियों तो कल यानी चार अक्टूबर का इसका भी अनाउंसमेंट कर दिया जाएगा। केमिस्ट्री का पाँच अक्टूबर को किया जाएगा। और यहाँ पे लिटरेचर की बात करें तो छः अक्टूबर को यहाँ पे किया जाएगा लिटरेचर का। और शांति का जो पीस का नोबेल पुरस्कार होता है इसका सात अक्टूबर को अनाउंसमेंट होगा। और जो अंतिम इकोनॉमिक्स के क्षेत्र में होगा ये आपको दस अक्टूबर का यहाँ पे अनाउंसमेंट किया जाएगा। तो डेली हम लोग जो भी अनाउंसमेंट होगा उसको अपडेट करते रहेंगे। और यहाँ पे नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं और अगले स्लाइड में इसको देखते हैं। तो यहाँ पे देखिए साथियों बात करते हैं कि आखिर इस पुरस्कार की शुरुआत कैसे हुई। तो ये देख सकते हैं यहाँ पे अल्फ्रेड नोबेल सर हैं यहाँ पे, जिसने डायनामाइट बनाया उसके नाम पर ही पुरस्कार। जी हाँ, ये आप लोग आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं। इन्होंने जो डायनामाइट बम होता है उसका आविष्कार किया था। और इनका जन्म यहाँ पे देख सकते हैं 21 अक्टूबर को 1833 में हुआ था। यहाँ पे देख सकते हैं नोबेल पुरस्कार वैज्ञानिक और इन्वेंटर अल्फ्रेड बर्नहार्ड नोबेल की वसीयत के आधार पर दिए जाते हैं। तो आपसे यहाँ पे एग्जाम में अगर क्वेश्चन पूछा जाए कि जो नोबेल पुरस्कार होता है वो किसके नाम पे दिया जाता है, तो जो वैज्ञानिक हैं यहाँ पे देख सकते हैं अल्फ्रेड नोबेल की वसीयत के आधार पर, यानी अल्फ्रेड नोबेल के नाम पर ही ये प्राइस दिया जाता है। तो आगे इसमें देखेंगे आप लोग, नेक्स्ट स्लाइड में हम लोग बढ़ते हैं और नेक्स्ट स्लाइड में देखते हैं जैसे कि ये जो अल्फ्रेड नोबेल थे, तो अल्फ्रेड नोबेल ये स्वीडिश, रूसी, अंग्रेजी, फ्रेंच और जर्मन भाषाएं इन्होंने सीखा था। डायनामाइट का कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री में इतना ज़्यादा इस्तेमाल होने लगा कि अल्फ्रेड ने नब्बे जगहों पर इसकी फैक्ट्री खोली। और डायनामाइट का काफ़ी इस्तेमाल हो रहा था इंडस्ट्री के क्षेत्र में, तो इन्होंने इसका नब्बे फैक्ट्री अलग अलग जगहों पर खोल दिया। बीस से ज़्यादा देशों में ये फैक्ट्रियाँ थी। वे लगातार फैक्ट्रियों में घूमते रहते। कई लोग उन्हें यूरोप का सबसे अमीर आवारा कहते थे। लेकिन साथियों हुआ कि डायनामाइट का जो इस्तेमाल था वो गलत होता देख अल्फ्रेड को आविष्कार पर काफ़ी दुख हुआ। इनको ये मतलब एहसास हुआ कि जो मतलब मानव के नुकसान के लिए इस बम का उपयोग किया जाना लगा, तो इससे इनको काफ़ी दुख पहुंचा।
इसके लिए उन्होंने मानवता को लाभ पहुंचाने वाले लोगों को अपनी प्रॉपर्टी में से पुरस्कार देने की इच्छा जताई। तो इन्होंने सोचा कि अब तो मैंने इसका आविष्कार कर दिया है, लेकिन जो लोग मानव हित में कार्य करते हैं, अब मैं अपने जो धन है इकट्ठा किया मैंने, उसके थ्रू लोगों को वहाँ से प्राइज़ दिया जाएगा। इनके नाम पे बात करें साथियों तो 355 पेटेंट हैं अल्फ्रेड नोबेल के नाम पे, लेकिन लोग उन्हें डायनामाइट की वजह से सबसे ज़्यादा जानते हैं। अब तक 975 शख्सियत और संस्थानों को 609 नोबेल पुरस्कार दिए जा चुके हैं। अब बढ़ेंगे नेक्स्ट स्लाइड की तरफ। तो देखिए साथियों, सबसे इंपॉर्टेंट सवाल, कभी-कभी क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि शांति का नोबेल पुरस्कार कहाँ प्रदान किया जाता है। चूँकि इसलिए पूछा जाता है साथियों कि जो आपका शांति का नोबेल पुरस्कार होता है वो नॉर्वे में दिया जाता है, और बाकी के जो भी होते हैं फिजिक्स, केमिस्ट्री, मेडिसिन, इकोनॉमिक्स, ये सारे प्राइज जो है आपके स्टॉकहोम में दिया जाता है। तो ये याद रखेंगे आप लोग कि जो शांति का नोबेल पुरस्कार होता है और वो आपका नॉर्वे में दिया जाता है और बाकी के जो भी हैं स्टॉकहोम में दिए जाते हैं। अब साथियों देख लेते हैं कि अभी तक जो नोबेल प्राइज पाने वाले भारतीय हैं या भारतीय मूल के कौन-कौन हैं, तो ये भी देख लेते हैं हम लोग, जो कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो साथियों यहाँ पे सबसे पहले देखेंगे हम लोग, तो यहाँ पे देख सकते हैं 1913 ईस्वी में रविंद्रनाथ टैगोर को यहाँ पे साहित्य के क्षेत्र में दिया गया था। सबसे पहला भारतीय यही है जिनको नोबेल पुरस्कार दिया गया था, साहित्य के क्षेत्र में इनको आ, मिला था नोबेल का पुरस्कार। जो दूसरे नंबर पे है इनको 1930 ईस्वी में डॉक्टर चंद्रशेखर वेंकट रमन को मिला था फिजिक्स के क्षेत्र में। साथियों इनको क्यों मिला था, तो इन्होंने फिजिक्स में रमन प्रभाव का खोज किया था, जिसके लिए रमन सर को यहाँ पे 1930 ईस्वी में नोबेल का पुरस्कार मिला था। और तीसरे नंबर पे बात करें तो उन्नीस सौ अड़सठ में डॉक्टर हरगोविंद खुराना को मेडिसिन के क्षेत्र में मिला था पुरस्कार। वहीं अगले बात करें तो उन्नीस सौ उनासी ईस्वी में मदर टेरेसा को शांति का पुरस्कार मिला था। मदर टेरेसा जो कि अल्बानिया में जन्मी थी, लेकिन भारत की इन्होंने नागरिकता ले रखी थी। और उन्नीस सौ तिरासी में यहाँ पे डॉक्टर सुब्रमण्यम चंद्रशेखर को फिजिक्स में मिला था। साथ ही वो चंद्रशेखर सीमा की खोज भी आप लोग ज्योग्राफी में पढ़े होंगे, तो इनको उन्नीस सौ तिरासी में फिजिक्स के क्षेत्र में नोबेल का पुरस्कार दिया गया था। और जो छठे नंबर पे मिला तो वो अमर्त्य सेन को इकोनॉमिक्स के क्षेत्र में उन्नीस सौ अंठानवे में दिया गया था इनको प्राइस। अगले बात करें साथियों यहाँ पे तो 2009 में वेंकट रमन रामकृष्ण को केमिस्ट्री के क्षेत्र में 2009 में इनको नोबेल का पुरस्कार दिया गया था। और 2014 में जो शांति का नोबेल पुरस्कार है साथियों, जैसा कि आप सबको पता होगा कि जो कैलाश सत्यार्थी थे भारत के और पाकिस्तान के यूसुफ मलालाजई जो थी, इन दोनों को संयुक्त रूप से 2014 का शांति का नोबेल पुरस्कार दिया गया था। और 2019 में अभिजीत बनर्जी को इकोनॉमिक्स का पुरस्कार दिया गया था, जो लेटेस्ट है भारत में, 2019 में दिया गया। इसके बाद से अभी तक 2019 के बाद किसी को अभी नहीं मिला है भारत में। तो देखते हैं अगला जो अनाउंसमेंट होने वाला है उसमें किसी भारतीय का नाम आता है या नहीं। और बाकी अपडेट के लिए साथियों आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए समाधान BY ADITYA चैनल पे। और यहाँ से सारा आपका जो भी एजुकेशन से रिलेटेड करंट अफेयर हो गया या कोई वैकेंसी हो गई, बीपीएससी, बीएसएससी, सारे अपडेट यहाँ पे आपको मिलते रहते हैं। तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें और बाकी वीडियो को जितना शेयर कीजिए ताकि अधिक से अधिक लोगों के पास ये वीडियो पहुँच सके। और धन्यवाद।